हमीरपुर के प्राइवेट कालेज में हुई घटना पर विधायक राजेन्द्र राणा के आरोपों पर प्रदेष भाजपा सचिव ने पलटवार करते हुए कहा कि भाजपा महिला अत्याचार जैसे संवेदनशील मुद्दे पर हमेशा से ही गंभीर रही है और हमीरपुर मुद्दे पर आरोपियों को 24 घंटे के भीतर ही पकड़कर 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। उन्होंने कहा कि राणा का ऐसे मुद्दों पर राजनीति करना दुर्भाग्यपूर्ण है। भाजपा द्वारा महिला अत्याचार जैसे मुद्दों पर राजनीति करने को दुर्भाग्यपूर्ण करार देते हुए प्रदेष भाजपा सचिव विजयपाल सुहारू ने कहा कि भाजपा ने महिलाओं पर अत्याचार के खिलाफ हमेशा जनता का साथ दिया है और हमीरपुर में घटना पर भी प्रशासन ने कार्रवाई कर दोषियों को सलाखों के पीछे भेजा है। उन्होंने कहा कि विधायक राजेन्द्र राणा द्वारा महिलाओं के मुद्दों पर राजनीति करना शर्मनाक है और उन्हें इस तरह के संवेदनशील मुद्दों पर राजनीति नहीं करनी चाहिए।
महिला अत्याचार जैसे संवेदनशील मुद्दे पे राजनीति करना, जैसा राजेन्द्र राणा जी बात कर रहे हैं, हमें बिल्कुल ऐसी उम्मीद नहीं थी कि राजेन्द्र राणा जैसा व्यक्ति ऐसी बात करेगा जो महिला अत्याचार पे राजनीति कर रहे हैं ये लोग। ये बहुत ही बुरी बात है, हमें इस बात का बेहद खेद है। और जहाँ तक रही पीड़िता की बात, तो जो भी व्यक्ति है उसे 24 घंटे के भीतर पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और आज की डेट में वो व्यक्ति, वो जो अत्याचारी है, उसे जुडिशियल रिमांड पे भेज दिया गया है कोर्ट की तरफ से। अब ये मैटर कोर्ट का है और महिला अत्याचार के मामले में भारतीय जनता पार्टी हमेशा से ही अग्रसर रही है। जब जब भी पूरे प्रदेश में कहीं भी, चाहे वो शिमला की बात हो, गुड़िया कांड की बात हो या हमीरपुर की बात हो, जब जब महिलाओं पर अत्याचार हुआ है तो भारतीय जनता पार्टी पूरे समाज के साथ मिलकर एक आंदोलन खड़े किए हैं। और गुड़िया जैसे केस में, गुड़िया पे जो अत्याचार हुआ था, उसका जो मर्डर हुआ था, उस केस में जो एसआईटी बनी थी, पूरी एसआईटी आज की डेट में सलाखों के पीछे है। हिमाचल प्रदेश के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि डीआईजी रैंक का व्यक्ति, सिटिंग एसपी और आठ पुलिस के अधिकारी आज पुलिस जेल में बंद हैं। और ये सब तब हुआ जब पूर्व में मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह जी के फेसबुक के पेज पे उन चार लोगों की तस्वीर लगी अपराधियों की, और अगले ही दिन वो वहाँ से डिलीट कर दी गई। इससे पूरे समाज में एक आग फैल गई, पूरे समाज के सब, पूरे समाज के सब संगठन उठ के मिल गए और भारतीय जनता पार्टी भी इस आंदोलन में कूदी और उन व्यक्तियों को आज की डेट में सब अपराधियों को वहाँ पे सलाखों के पीछे रखा गया है। सीबीआई उस केस की इंक्वायरी कर रही है। वैसे ही जो महिला अत्याचार हमीरपुर में हुआ है, उस मामले में भी वो व्यक्ति जो अपराधी है वो पुलिस की सलाखों के पीछे है। और राजेन्द्र राणा जैसा व्यक्ति ऐसे ऐसे मामलों में राजनीति कर, करता है, ये हमें बेहद ही अफसोस है कि वो व्यक्ति हमारे हमीरपुर जिला का है।